हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे difference between convex lens and the zone plate. ठीक है, हमने ये पढ़ा था कि जो zone plate है वो convex lens की तरह ही बिहेव करती है, बट तब भी कुछ ना कुछ डिफरेंस तो होता ही है convex lens और zone plate के अंदर। तो वो हम डिफरेंस के बारे में पढ़ेंगे कि convex lens और zone plate में क्या-क्या डिफरेंस होता है। ठीक है, तो सबसे पहला जो डिफरेंस है convex lens और zone plate के अंदर कि जो फॉर्मूला होता है फोकल लेंथ का, ठीक है, convex lens के अंदर, convex lens के अंदर जो फोकल लेंथ का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, one upon F is equals to mu minus one into में one upon R one minus one upon R two. ठीक है, और zone plate के अंदर जो फोकल लेंथ का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, वो हमने अभी पिछली वीडियो में ही ड्राइव किया है, वो क्या है, one upon F is equals to N lambda upon R N का स्क्वायर। ठीक है, तो ये फोकल लेंथ का फॉर्मूला होता है zone plate के अंदर। सेकंड, convex lens के अंदर जो फोकल लेंथ होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है लैम्डा के, वेवलेंथ ऑफ लाइट के। ठीक है, फोकल लेंथ किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, वेवलेंथ ऑफ लाइट के। ठीक है, but in the case of zone plate focal length is inversely proportional to the wavelength of light. ठीक है, थर्ड डिफरेंस देखते हैं। थर्ड डिफरेंस क्या होता है convex lens और zone plate के अंदर, जो लाइट आ रही होती है लेंस के डिफरेंट जोन्स में से, ठीक है, लेंस के डिफरेंट जोन्स में से जो लाइट आ रही होती है वो स्क्रीन तक पहुँचने का सेम टाइम लेती है। ठीक है, हर एक जोन में से जो लाइट आ रही होती है लेंस के अंदर से वो स्क्रीन तक पहुँचते पहुँचते सेम टाइम लेती है, मतलब कि हर एक जोन में से जो लाइट आ रही है वो सेम टाइम लगाती है स्क्रीन तक पहुँचने के लिए या इमेज तक पहुँचने के लिए। ठीक है, जबकि zone plate के अंदर हर जोन में से डिफरेंट टाइम लगता है लाइट को स्क्रीन तक पहुँचने के लिए या इमेज तक पहुँचने के लिए। ठीक है, तो वही लिखोगे the light, the light from different zone of lens takes same time to reach the image point. ठीक है, इमेज पॉइंट या स्क्रीन तक पहुँचते पहुँचते जो लाइट है वो डिफरेंट जोन्स ऑफ लेंस में से सेम टाइम लगाती है पहुँचने के लिए, जबकि zone plate में डिफरेंट टाइम होता है। तो इसमें आप यही लाइन लिखना है, ठीक है, पूरी लाइन ये लिखनी है, बट सेम टाइम की जगह आपको डिफरेंट वर्ड का यूज़ करना है। ठीक है, the light from different zone of the, यहाँ लेंस है, यहाँ आपको zone plate use करना है। The light from the different zone of the zone plate takes different time to reach the image point, ये आपको लाइन यहाँ लिखनी है। थर्ड क्या है, सॉरी फोर्थ क्या है इन दोनों के बीच में डिफरेंस, जो convex lens होता है उसमें सिंगल फोकल लेंथ होती है, ठीक है, एक ही फोकल लेंथ होती है लेंस की। ठीक है, बट आपने zone plate में देखा है कि zone plate के अंदर मल्टीपल फोकाई होते हैं, मतलब कि मल्टीपल फोकल लेंथ्स होती हैं, मल्टीपल फोकल लेंथ, ठीक है। आगे देखते हैं फिफ्थ डिफरेंस दोनों में, जो इंटेंसिटी होती है इमेज की वो ज़्यादा होती है convex lens के अंदर, ठीक है। convex lens में से जब कोई लाइट पास करती है, ठीक है, और इमेज फॉर्म करती है, ठीक है, तो उस इमेज की जो इंटेंसिटी होती है वो क्या होती है, लार्जर होती है, ठीक है। बट zone plate के केस में जो इंटेंसिटी होती है वो क्या होती है, लेसर होती है as compare to convex lens, ठीक है। जो इमेज फॉर्म होती है ना zone plate में, zone plate के कारण, उसकी जो इंटेंसिटी होती है वो कम होती है convex lens के कंपैरिजन में। तो convex lens में क्या लिखोगे, the intensity of image, the intensity of image is larger, is larger, ठीक है। But in the case of zone plate intensity is lesser, ठीक है। सिक्स्थ डिफरेंस क्या है, the image form due to refraction. Convex lens के अंदर जो इमेज बनती है वो रिफ्रैक्शन के कारण बनती है, ठीक है। convex lens के अंदर रिफ्रैक्शन होती है, जबकि zone plate के अंदर डाइफ्रैक्शन होती है। तो यहाँ आप क्या लिखोगे सिक्स्थ पॉइंट के अंदर, the image formed due to refraction, ठीक है। जबकि zone plate के अंदर आप क्या लिखोगे, the image formed due to diffraction, ठीक है। तो यही था आपका convex lens और zone plate के अंदर डिफरेंस।